तो देखिए, श्रावण के वन सोमवार शुरू होने वाले हैं और जब भी हम व्रत रखते हैं तो कुछ मीठा खाने का मन करता है या फिर हम मीठा ज़रूर बनाते हैं। तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी चूरमा लड्डू। नमस्कार, मैं हूँ रेखा, मेरी super rasoi में आप लोगों का स्वागत है। और ये चूरमा लड्डू बनाने में बहुत ही आसान है, मिनटों में बनकर तैयार हो जाएंगे। इसके लिए आपको फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, मुठिया बनाने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको मेरी रेसिपियां कैसी लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और दाल बाटी चूरमे की और भी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ, लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। तो चलिए बना लेते हैं बहुत ही टेस्टी और यम्मी से राजस्थानी चूरमा। तो देखिए, इस चूरमे को बनाने के लिए सबसे पहले एक बड़ी सी परात लिए और उसमें डाल रही हूँ मैं एक कप गेहूं का आटा। और ये सादा वाला आटा है जिसे चपाती बनाते हैं ना, वही वाला लिया है। आपके पास मोटा वाला आटा हो तो आप वो भी ले सकते हैं। अब यहाँ पर इसी कप से माप कर डाल रही हूँ मैं एक कप बेसन। बेसन को छान कर लीजिएगा। अब यहाँ पर एक कप डालेंगे suji यानी कि रवा। तो suji जैसी भी हो, मोटी बारीक आप ले लीजिएगा। अब यहाँ पर इसी कप से नाप कर मैं ले रही हूँ एक कप मैंने यहाँ पर मूंग की दाल ली थी, उसे बारीक पाउडर बना लिया है। देखिए, अच्छे से पोंछ लीजिएगा कपड़े से और फिर इसे पीस लीजिएगा। इससे बहुत ही बढ़िया ये चूरमा लगता है। तो मेजरमेंट आपको इसी कप से मापना है, तो कप नहीं है तो आप कोई भी कटोरी या गिलास सेट कर सकते हैं, उससे माप कर ले लीजिएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ सभी को अच्छे से मिक्स कर देना है। तो ये टोटल यहाँ पर मैंने चार कप लिए हैं, देखिए अच्छे से मिला दीजिए। तो सभी आटे को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसमें लगाएंगे मोयन। तो देखिए, मोयन लगाने के लिए आपको यहाँ पर घी का इस्तेमाल करना है, क्योंकि चूरमा बना रहे हैं तो घी से ही बनता है। तो यहाँ पर मैंने इसी कप से माप कर एक कप लिया है देसी घी। घी को मैंने मेल्ट करके लिया है। तो यहाँ पर डालेंगे एक चौथाई कप जितना मैं इसमें घी डाल रही हूँ। देखिए, बाकी का मैंने बचाया है वो आगे इस्तेमाल करेंगे। यहाँ देखिए, अब अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिए, घी को बढ़िया से मिला दीजिए ताकि बढ़िया सा मोन हो जाए। रब करते हुए अच्छे से मिला दीजिएगा इसमें। तो यहाँ देखिए, मैंने अच्छे से इसे रब करते हुए मिला लिया है। तो अब क्या करेंगे, इसकी मुट्ठी बांध कर देखेंगे। जब आप इस तरह से मुट्ठी बांधेंगे ना तो मुट्ठी बंधेगी नहीं अच्छे से, क्योंकि इसमें जो suji है और मूंग की दाल का जो आटा है ना वो थोड़ा सा दरदरा सा रहता है, इसलिए नहीं बंधेगी। अब यहाँ पर क्या करना है, पानी लेना है और इसका आटा लगाना है। तो आटा आपको कैसा लगाना है, हार्ड आटा लगाना है, क्योंकि जब भी चूरमा या बाटी बनाते हैं ना तो उसका आटा जो होता है हार्ड ही होता है, पतला नहीं होता है। अगर आप पतला बनाएंगे तो आपकी जो बाटियाँ जल्दी जल्दी जलने लगेगी और अच्छे से सिक भी नहीं पाएगी। तो इसलिए आपको हार्ड आटा ही लगाना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालिए और टाइट सा डो बनाकर तैयार कर लीजिए। अब यहाँ देखिए आटा लग चुका है और देखिए हार्ड ही लगाया मैंने आटा। तो अब इसे क्या करेंगे, दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे, उसके बाद इसे देखेंगे। अब यहाँ देखिए दस से पंद्रह मिनट हो चुकी है, तो आटे को चेक कर लेते हैं। आटा देखिए अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब आपको क्या करना है, इसे थोड़ा सा मसल लेंगे, बहुत ज़्यादा चिकना करने की ज़रूरत नहीं है इसे आपको, बस इस तरह से थोड़ा सा मसल लीजिए।
और यहाँ पर एक पोर्शन तोड़िएगा तो बड़ा सा लीजिए थोड़ा सा। हमें जो बाटी बनानी है थोड़ी बड़ी बनानी है, जैसे हम नॉर्मल बाटी बनाते हैं ना वैसी नहीं बनानी है, वैसे आपकी दो बाटी बन जानी चाहिए, इतना बड़ा आपका डो होना चाहिए। देखिए आप जिस तरह से मेरे हाथों में देख रहे होंगे, इस तरह से गोल गोल करिए और थोड़ा सा इसे दबा दीजिए, बस ऐसी बाटी हमें बनानी है। ये देखिए एक और बनाकर दिखा देती हूँ मैं आपको। इस तरह से लीजिए, थोड़ा सा इसे मसल लीजिए इस तरह से और बाटी का शेप दे दीजिए इसे। तो इस तरह से हमें सारी बाटी बनाकर तैयार करनी है और थोड़ा सा इस तरह से दबा दीजिएगा। ये देखिए तो यहाँ पर देखिए सारी जो बाटियाँ थी बनकर तैयार हो चुकी है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए मैंने लिया है सिल्वर पेपर। इस तरह का जो पेपर आता है ना, जो मार्केट में बहुत आराम से मिल जाता है और जो फालतू पड़ा होगा आपके घर में, वैसा इस्तेमाल ले लीजिएगा। यहाँ पर मेरे पास ये पड़ा था, मैंने ले लिया है। अब आपको क्या करना है, बाटी को इसमें रखना है और उसे पैक कर देना है। अब इस तरह से करने से क्या होगा, जो बाटी जब ये सिखेगी तो इसके ऊपर जो जलने के निशान वगैरह आते हैं ना, वो बिल्कुल भी नहीं आएंगे और ये बहुत ही बढ़िया सा सुनहरा सा इसका कलर आएगा। इसकी वजह से ये बहुत ही बढ़िया से सिक कर तैयार होगी। तो सभी बाटियों को अच्छे से पैक कर लीजिएगा इसमें। तो ये तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पर देखिए मैंने बाटी मेकर गैस पर रख दिया था पाँच मिनट पहले फुल गैस पर प्रीहीट होने के लिए, और ये अच्छे से प्रीहीट हो चुका है, अच्छे से हीट आ रही है। अब आपको क्या करना है, इसमें रख देना है हमारी बाटी। तो सभी बाटियों को मैं इसमें रख देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने सभी बाटियाँ इसमें रख दी है और गैस को कर देंगे मीडियम और पाँच मिनट के लिए इसे पकने देंगे। और पाँच मिनट बाद फिर से इसे चेक करेंगे, इनकी साइड को पलटेंगे। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो चुकी है, इसे चेक कर लेते हैं और साइड इनकी चेंज कर देते हैं। तो मैं यहाँ पर सभी बाटियों को पलट देती हूँ और पाँच मिनट के लिए फिर से इसे पकाएंगे। ये देखिए फिर से इसे ढक देते हैं, गैस मीडियम किया हुआ है मैंने। तो देखिए दस से पंद्रह मिनट आपको इस तरह से ऊपर से पकाना है इसे, उसके बाद गैस को आपको स्लो कर देना है। यहाँ देखिए ऊपर से बाटियाँ थोड़ी सीख चुकी है। आप जब बाटियों को दबा के देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा थोड़ी हार्ड हो गई इसकी स्किन। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर फिर से ढक देते हैं और गैस को यहाँ पर स्लो से थोड़ा सा तेज कर दीजिएगा। तो चलिए फिर से इसे चेक करेंगे। तो यहाँ पर मैं इसे देखिए चेक कर रही हूँ बाटियों को, और जब आप इस तरह से थोड़ा दबाएंगे इसको, ये देखिए इस तरह से मैं दबाकर इसे देख लेती हूँ। ये देखिए ये अच्छे से ऊपर से हार्ड हो चुकी है। तो अब क्या करेंगे, इसे दस मिनट के लिए और पकाएंगे। तो मैं इसे ढक देती हूँ। गैस को यहाँ पर मैंने स्लो से थोड़ा सा तेज़ किया हुआ है। तो चलिए अब इसे देख लेते हैं। चालीस मिनट हो चुकी है मेरी बाटियों को पकते हुए। ये देखिए अब इनका जो रेपर है वो हटाकर दिखा देती हूँ आपको किस तरह से पक चुकी है और कितना अच्छा इनका कलर आया है। देखिए ये जो हमने सिल्वर पेपर लगाया था ना, उसका फ़ायदा है। देखिए कितनी अच्छे से तैयार हुई है और जलने के निशान भी नहीं आए, बिल्कुल ही बहुत अच्छे से तैयार हुई है। देखिए और अंदर तक सिक चुकी है। जो इनमें दरारे से आपको दिख रही है ना, क्रैक्स वगैरह दिख रहे हैं ना, उससे पता लग जाता है कि ये बाटी अच्छे से तैयार हो चुकी है। ये देखिए सभी बाटियाँ सिक चुकी है। आपको समय कम या ज़्यादा भी लग सकता है। तो देखिए मैं आपको पास से दिखा देती हूँ।
ये देखिए बाटी देख लीजिए कितनी गजब लग रही है, अंदर तक सिक चुकी है, अंदर तक तैयार हो चुकी है। तो जब फटाफट से इसे निकाल लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैंने इसे निकाल लिया है और बाटियों को तोड़कर दिखाऊंगी मैं आपको कितने अच्छे से तैयार हुई है। देखिए अंदर तक अच्छे से सीख चुकी है, देखिए कितनी अच्छी लग रही है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं लग रहा है। तो आपको इस तरह से इसे तोड़ लेना है, गर्म है काफ़ी, ध्यान से तोड़ लीजिएगा इस तरह से, और सभी के टुकड़े कर लीजिएगा। बहुत ही आराम से टूट रही है, देखिए बिल्कुल भी कच्ची नहीं है। देखिए बहुत ज़्यादा घी की ज़रूरत भी नहीं है और आपको फ्राई करने की भी ज़रूरत नहीं है। कितना अच्छा सा आपका चूरमा बनकर तैयार होगा। यहाँ देखिए इस तरह से आप इसे तैयार कर लीजिए। आप चाहे तो आप इस तरह से हाथ से इस तरह से मसल कर इसे तैयार कर सकते हैं। पहले के टाइम में क्या करते थे, मिक्सी नहीं होती ना, तो इस तरह से हाथ से मसल कर एक मोटे छलनी, छेद वाली छन्नी में से छान लेते थे और चूरमा तैयार हो जाता था। अब यहाँ पर मैं इसे मिक्सी में पीसने वाली हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने मिक्सी में से पीस लिया है। तो अब क्या करेंगे, आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। इसे उठाकर साइड में रख दीजिए। यहाँ पर मैंने गैस पर एक कढ़ाई रखी है और कढ़ाई में हम डालेंगे घी। तो जो कप में घी बचा हुआ था ना, वही इस्तेमाल करेंगे हम। एक कप घी था वही लेंगे। तो दो से तीन चम्मच मैंने इसमें डाल दी है। और यहाँ पर थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल रही हूँ, जैसे कि काजू, बादाम। अगर आपको ड्राई फ्रूट पसंद नहीं है या नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप कर दीजिएगा। और इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में से कट कर लिया था, तो थोड़ा सा इन्हें भून लीजिएगा। इस तरह से ज़रा भून कर डालते हैं ना आप, तो टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। आप चाहे तो वैसे भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरह से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। यहाँ पर मैंने थोड़े से पिस्ता भी लिए हैं, वो भी इसमें ऐड कर देते हैं। आप चाहे तो यहाँ पर किशमिश भी डाल सकते हैं। तो पिस्ता को आपको बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है, बस डालते ही थोड़ा सा चलाना है, इससे ज़्यादा मत पकाइएगा। एक मिनट के लिए पकाइएगा इन्हें बस सभी को। ज़्यादा पकाएंगे तो क्या होगा, कड़वे हो जाएंगे। अब यहाँ पर जो चूरमा हमने पीस कर रखा था ना, वो इसमें डाल देते हैं, क्योंकि चूरमे को हमें भूनना है। अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अब यहाँ देखिए मुझे थोड़ा घी कम लग रहा है, तो यहाँ पर जो हमारे कप में घी था उसमें से थोड़ा सा घी डालेंगे। पहले अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। गैस को यहाँ पर मैंने मीडियम किया हुआ है, गैस को फुल मत रखिएगा ज़्यादा। ये देखिए अच्छे से मिला दिया है। तो घी डाल देती हूँ थोड़ा सा, दो से तीन टेबल स्पून घी डाल रही हूँ। बाकी का घी हम लास्ट में इस्तेमाल करेंगे। अब अच्छे से इसे दस मिनट के लिए भून लीजिएगा। बढ़िया से इसे भूनना है। थोड़ा सा कलर चेंज होगा इसका, बहुत ही थोड़ा सा मामूली सा आपको कलर इस तरह से लगेगा, थोड़ा सा चेंज। अब यहाँ देखिए दस मिनट हो चुके हैं, मैंने इसे भून लिया है और अच्छे से भूनकर तैयार हो चुका है। देखिए बस इसे ज़्यादा नहीं भूनेंगे और इसे बड़ी वाली परात में ही निकाल लेते हैं। यहाँ देखिए इसी परात में मैं निकाल लेती हूँ। और यहाँ देखिए बहुत ज़्यादा गर्म है, आपको धुआं दिख रही होगी। देखिए किस तरह से इसमें, तो इसे ठंडा करेंगे, इस तरह से थोड़ा फैला दीजिएगा ताकि जल्दी से ये ठंडा हो जाए। ये देखिए तो देखिए यहाँ पर हमारा चूरमा जो है ठंडा हो चुका है, तो थोड़ी सी यहाँ पर इलायची पाउडर डाल रही हूँ मैं, एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे। अब यहाँ पर डालेंगे इसे मीठा करने के लिए देसी खांड ले रही हूँ मैं, आप यहाँ पर चीनी को पीस कर ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने चार कप आटे का लिया था, तो दो कप हमें मीठा लगेगा इसमें, तो इसी कप से माप कर डालिएगा दो कप। देसी खांड है ये, ध्यान रखिएगा। आप चीनी को पीस कर ले सकते हैं, मैंने बताया आपको। देखिए इस तरह की आती है मार्केट में, बहुत आराम से मिल जाती है। अच्छे से मिक्स कर दीजिए सभी को। मीठा अगर आप ज़्यादा खाते हैं तो आधा कप और डाल सकते हैं। यहाँ देखिए मैंने अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है, बढ़िया से मिला दिया है मीठा। अब इसमें डालेंगे घी, जो हमने घी बचाया था ना वो घी इसमें ऐड करेंगे। तो टोटल यहाँ पर हमारा एक कप घी इसमें लग गया है। घी आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हो, अगर आप कम खाते हो तो कम कर लीजिएगा, लेकिन इतना घी तो इसमें लगेगा ही। अच्छे से मिक्स कर दीजिए, घी को बढ़िया से मिला दीजिए इसमें। देखिए यहाँ देखिए मैंने रब करते हुए इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है घी को चूरमे में। अब यहाँ पर आप इसे इस तरह से भी रख सकते हैं या फिर आप इसके लड्डू बनाकर भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं लड्डू भी बना लेती हूँ थोड़े से, और थोड़ा सा ऐसे भी रखने वाली हूँ। ये देखिए ये बन गए हमारे churma laddu. तो चलिए सर्व कर लेते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको मेरी रेसिपियां कैसे लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो ये हमारा rajasthani Churma Ladoo बनकर तैयार हो चुका है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।